Hello, Good Morning Students, Welcome to Online Classes, Class 4th, Lesson 2, and Today, Our Topic is Land or Terrestrial Plants. Land Habitat can be subdivided into many areas. जो Land Habitat होती है, जो भूमी होती है, उस पे जो आवास होता है, प्लांट का, वो पर विभाजित होता है, बहुत सारे एरियाज में, बहुत सारे छेतर में. प्लांट्स ग्रोइंग इन एच ओफ दीस एरियाज नीड तो एडजेस्ट तो दे काइंड ओफ वैदर, अमाउंट ओफ रेंफूल, टाइप ओफ सोईल, और अधर सच फेक्टर फाउंड इन दा, इन डाट प्लेस. जो प्लांट होते हैं, प्लांट्स ग्रोग करते हैं, वो अपने आपको कैसे अडजेस्ट करते हैं, कि किसी एरिया में कैसा वैदर है, कैसा रेंफूल हो रहा है, कैसी उसमें सोईल है, उसमें, उस छेतर में, उसके अकोर्डिंग वो अपने आपको अडजेस्ट करते हैं, नेक्स्ट, plants in the plains, जो plain में plant grow करते हैं, plants growing in flat plains have more space to spread out, जो plains में grow करते हैं, plant वो कैसे होते हैं, ज्यादा space में spread हो सकते हैं, फैल सकते हैं, usually they grow several branches and have flat leaves उनकी बहुत सारी branches होती है like this and flat leaves होते है these help water vapor to evaporate and keep the tree cool when the climate gets hot तो जो इसकी flat leaves होती है उनको evaporate कर देते हैं ये उड़ा देते हैं और जो tree होती है वो ठंडी रहती है जब जो climate होता है मोसम होता है वो कैसा रहता है hot रहता है गरम रहता है flat leaves also help to trap a lot of sunlight जो flat leaves होती है चोड़ी पत्तियां होती है वो क्या करती है sunlight को पकड़े रखती है mango, bunyan, neem, people, mulberry, popular and sesum are some trees that grow in plains ये कुछ trees के नेम है जो plane में grow करते हैं मलबेरी क्या होती है सेंतूत और popular क्या होता है मेरू some of these trees loss all the year leaves at once in autumn इन में से कुछ trees के जो पत्ते होते हैं ये autumn season में पत्रड सीजन में अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं spring approach new leaves start growing और वसंत्रीतू में इनकी नई पत्तिया आना स्टार्ट हो जाती है झालीघ करते हैं